नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं SSC MTS के एप्लीकेशन स्टेटस के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आपको कैसे SSC MTS tier 1 का एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना है। आपको इस वीडियो में बताया जाएगा कि आपको रीजन वाइज अपने रीजन का कैसे एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी। ऐसे में आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए और वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि एप्लीकेशन स्टेटस आपको कैसे चेक करना है। तो आपको बता दें SSC MTS का एप्लीकेशन स्टेटस चेक करने के लिए आपको अपने फोन या कंप्यूटर के अंदर गूगल को ओपन कर लेना है। गूगल को ओपन करने के बाद यहां पर आपको सर्च करना है education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है education India live dot com. जैसा कि अभी आपके स्क्रीन पर लिखा हुआ है, ठीक इसी प्रकार से आपको गूगल में लिखकर सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट Education India को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे SSC MTS Admit Card 2024 download region wise. आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे SSC MTS Admit Card 2024 direct link. यहां पर आपको स्टेटस का भी लिंक देखने को मिलेगा और एडमिट कार्ड डाउनलोड का भी लिंक देखने को मिलेगा। हालांकि एडमिट कार्ड अभी जारी नहीं किए गए हैं, ऐसे में अभी आप एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो क्या करना है, आपको सबसे पहले यहां पर रीजन नेम के अंदर अपना रीजन ढूंढ लेना है और उसके सामने स्टेटस चेक लिंक के अंदर दिखाई दे रहे क्लिक here पर क्लिक कर देना है। क्लिक here पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। अगर आप नॉर्दर्न रीजन का चेक करना चाहते हैं तो आपको बता दें आपको यहाँ डेट वाइज चेक करना होगा, लेकिन उससे पहले आप रिजेक्शन लिस्ट देख लेंगे। रिजेक्शन लिस्ट देखने के लिए आपको क्या करना है, सबसे नीचे की ओर आना है और rejection candidate for multitasking examination 2024 पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहां पर सबसे पहले आपको I agree पर टिक करना है और सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहां पर रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ को फिल करके सर्च स्टेटस पर क्लिक करना है।
अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया है तो आपको रिजेक्शन देखने को मिल जाएगा और अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं हुआ है तो आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना है। एप्लीकेशन स्टेटस को चेक करने के लिए एक बार फिर से आपको इसी पेज पर आना है या फिर आप इस पेज पर आके क्लिक here पर भी वापस क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको डेट वाइज चेक करना होगा। यहाँ पर आपको हर एक डेट में चेक करना होगा कि आपका एग्जाम कब है। तो आपको बता दें यहाँ पर आपको डेट वाइज हर एक लिंक पर क्लिक करना है। उसके बाद अपने क्रेडेंशियल यानी कि एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ को फिल करके सर्च स्टेटस पर क्लिक करना है। जैसा कि जो हमारा यहाँ पर हम जिस कैंडिडेट का चेक कर रहे हैं वो 28 तारीख को एग्जाम है, तो हम डेट 28/10/2024 पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको I agree पर टिक करके सबमिट पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और अपने डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर फिल करके सर्च स्टेटस पर क्लिक करना है। सर्च स्टेटस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपका एप्लीकेशन स्टेटस ओपन हो जाएगा। ऊपर यहाँ पर आप अपने बारे में बेसिक डिटेल देख पाएंगे। उसके ठीक नीचे यहाँ पर आपको एग्जाम डेट देखने को मिलेगी। फिर यहाँ पर आपको एग्जाम सिटी और शिफ्ट और रिपोर्टिंग टाइम और एग्जाम टाइम देखने को मिल जाएगा। आपका एडमिट कार्ड आपके एग्जाम डेट से 4 दिन पहले जारी किया जाएगा, जिसे आप यहीं से डाउनलोड कर पाएंगे। हालांकि उसकी जानकारी education India live dot com पर दे दी जाएगी और इसके साथ ही आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको नोटिफिकेशन भी देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आप SSC MTS का एप्लीकेशन स्टेटस या कह सकते हैं कि एडमिट कार्ड स्टेटस चेक कर सकते हैं। हमने आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप दिखा दी है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करेगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।